अपने वीडियो क्लासे रेगलर्ली देख भी रहे होंगे, अपना रिटन वर्ड भी आप कर रहे होंगे, लर्णिंग भी आपके साथ साथ चल रही होगी आज चैप्टर फाइव जो है उसका लास्ट टॉपिक डिसकस करने जा रहे हैं उसका हमारा की चैप्टर 5 है क्या वाटर एंड एयर, वाटर के बारे में हमने दिसकस कर लिया, क्या रहा है अपका एयर, रहा रहा है वो क्या है आपका air, ठीक है, क्या है air, air कहा मौझूद है, air, air is present all around us, हमारे air क्या मौझूद है, air मौझूद है, लेकिन इस air को हम देख नी सकते, नजर आती है air, नहीं नजर आती है ना हमें, लेकिन इसे हम feel कर सकते है, feel करते है, हवा बहुत तेज चल रही हो तो आपको feel होत आप air को निकाल रहे हो, तो भी feel कर सकते है, या tire से हवा निकल रही हो, तो भी आप उसे feel कर सकते हैं, देख नहीं सकते, देख क्यों नहीं सकते, क्योंकि air is a mixture of many colorless gases, air जो है, बहुत सारी colorless gases का क्या है, mixture है, कई gases, colorless gases, जिनका कोई color नहीं होता, वो air में क्या हुई होती है, मिक्स हुई भी होती है, और जो असान से लहदा हो जाती है, और उनकी properties, जो है, सबकी अपनी-अपनी मौझूद होती है, ठीक है, चलें, अब हम देखते है, what is the composition of air, air की बनावट क्या है, ठीक है, बनावट के air किन-किन gases से मिलकर बनी है, air में क्या-क्या मौझूद है, तो nitrogen की जो percentage है, वो सबसे ज्यादा है air में, कितनी percentage है, 78%, ठीक है, 78% जो है, air में क्या मौझूद है, कौन सी gas मौझूद है, nitrogen, second gas कौन सी है, oxygen, oxygen के बारे में तो आप लोग बहुत अच्छी तरह जानते होंगे न, कि oxygen को हमने पीछे discuss किया था, breathing में हम क्या करते है, oxygen को अपने अ इसके लावा, other gases है, जो 1% है, कम amount में, or gases मौझूद है, वो कौन कौन सी है, other gases में, carbon dioxide आती है, आगन आती है, आपके पास water vapors मौझूद है air के अंदर, तो यह उनकी percentage है, combine वो 1% है, ठीक है, तो यह है composition of air, क्या है composition air की, nitrogen 78%, oxygen 21%, other gases 1%, ठीक है, अब हम इन gases के uses को देख लेते हैं, कि यह gases जो है, वो हम कहां कहां use करते हैं, चले जाते हैं, uses of gases में, सबसे पहले, सबसे पहली जो gas, इसकी percentage air में सबसे ज्यादा है, वो कौन सी है, nitrogen, कितनी percentage हमने देख बताई nitrogen की, 78% air में मौझूद है, क्या use है, इस nitrogen का, use, it is used to fill food packaging, ठीक है, food की packaging में, किसको use किया जाता है, कौन सी gas फिल की जाती है, nitrogen gas, यह देख लें, food packaging में, कौन सी gas फिल की जाती है, इसके अंदर जो gas है, वो कौन सी gas है, nitrogen gas, ठीक है, second use क्या है, it is used to fill aircraft, aircraft, airplanes जो होते हैं, उनके टाइर में कौन सी gas फिल की जाती है, nitrogen gas फिल की जाती है, next gas, कौन सी है हमारी oxygen, बहुत well loan है, बहुत एहम है हमारे लिए, जिसके बगार कोई भी living thing जिन्दा नहीं रह सकता, ठीक है, कौन सी है oxygen, जिसकी percentage क्या है, air में, 21%, सबसे पहले हमने देखा, क्या important use है, it is essential for respiration, हमने बढ़ा था respiration, respiratory system में, हमने देखा respiration का process होता है, respiration के process में हम क्या करते हैं, oxygen को inhale करते हैं, अपने अंदर लेते हैं, तो ये oxygen, इसके बाद अंदर जाने के बाद क्या होती है, हमने ये भी देखा था, क्या है, food के साथ क्या होती है, combine होती है, food की breaking down में काम आती है, और हमें क्या मिलती है, उसे energy, तो respiration का जो सबसे अहम process है, वो किसके जरीए होता है, तमाम living things में, oxygen के जरीए, ठीक है, इसके इलावा एक और अहम process है, जो के हम अपनी daily life में देखते हैं, और वो कौन सा है, burning का process, तो oxygen is also used, या it is also essential for burning, अगर हम burning का process करते हैं, आंक जलाने का, वो भी किसके जरीए होता है, oxygen के जरीए, अगर air में oxygen मौझूद ना हो, तो burning का process नहीं होगा, और अगर burning का process नहीं होगा, तो क्या होगा, आप फूट के को पकाने के लिए क्या इस करते हैं, burning का process करते हैं, तो वो भी आप कर सकते हैं, जब खाने को पकाने के लिए आपको oxygen नहीं मिलेगी, तो क्या होगा, खाना नहीं पकेगा, और फूट नहीं मिलेगी हमें, तो हमारी भी क्या हो जाएगी, death हो जाएगी, तो oxygen जो है, वो दोनों एहम process में, बहुत इसकी जरूरत है, respiration और burning में, चल जल रही है candle, क्यों जल रही है, क्योंकि इसके हमारे एद्गेर मौझूद है, क्या है, एयर मौझूद है, और एयर में क्या मौझूद है, oxygen, तो जो बर्ने का process हो रहा है, जलने का process हो रहा है, किसकी वज़ा से, क्योंकि इसके एद्गेर, इसको क्या मिल रही है, oxygen, अब इसको नहीं मिलेगी और इसके अंदर बर्णिंग का प्रोसेस क्या हो जाएगा इस स्टॉप हो जाएगा ठीक है चलें देखते हैं करके हम अभी देखें कुछ देर के बाद अभी तो इसके कुछ एर मौजूद थी तो यह जल रही ती यह देखें खुद बंद हो गई नदर बंद हो गया ठीस बर्णिंग जो है व इसकी स्टॉप हो गई तो अक्सीजन जो है वो बर्णिंग के लिए बहुत ज़रूरी है एक्सीजन ना हो तो बर्णिंग am देखते हैं कार्बन डालक्साइड, कार्बन डालक्साइड आ família यह भी इसको भी देखा respiration में जब हमें oxygen respiration के दौरान oxygen की तो हमें ज़रूरत है हम अपनी body में लेते हैं लेकिन carbon dioxide बाहर निकालते हैं तो निकालते हैं बाहर तो वो कहा जाती है atmosphere में तो ये तो carbon dioxide हमारे लिए नुकसानते हैं लेकिन लेकिन एक जो living thing है हमारा सबसे एहम वो कौन सा है plant उसके लिए ये बहुत एहम है क्यों? क्योंके plants जो हैं carbon dioxide के जरीए अपनी food making का food की preparation का process करते हैं और उस process को क्या कहते हैं photosynthesis तो plants को जो है carbon dioxide की जरूरत है for the process of food food making और photosynthesis अब अगर carbon dioxide ना हो तो पर क्या होगा? plant जो हो अपनी food नहीं बनाएंगे जब plant food नहीं बनाएंगे तो क्या होगा? basic need है na food तो plants खतम हो जाएंगे इस दुनिया से अगर plant नहीं होगे इस दुनिया में तो क्या होगा? animals नहीं होगे, हम भी नहीं होगे वो gas कौन सी gas होती है? carbon dioxide ठीक है? it is also using physics drinks, cold drinks आपने carbon dioxide के uses तो देख लिए अब हम activity के दुरू देखते हैं कि carbon dioxide जो है वो air में मौझूद है कम percentage है लेकि air में ये मौझूद है या भे हम respiration के दौरान जो है वो carbon dioxide को क्या करते हैं? रिलीस करते हैं, air में जो है वो उसको रिलीस करते हैं चलें जी ये देखें, क्या है हमारे पास? लाइम वाटर लाइम वाटर केमिकल होता है जो आपको बिल्कुल क्या नजर आ रहा है? colorless नजर आ रहा है, या इसका कोई color नहीं है जैसे पाटर होता है ना, transparent सा विल्कुल ये वैसा है इसी लाइम वाटर को हमने बीकर में रखा जाहिर सी बात है अब मैं इसको आपको लाइफ तो नहीं दिखा सकती तो पहले से ही मैंने लाइम वाटर को बीकर में रखा था दो-तीन दिन के बाद चुक्के air में क्या मौझूद है, carbon dioxide मौझूद है, carbon dioxide इस बीकर के अंदर एंटर हुई और lime water आपको कैसा नजर आ रहा है, थोड़ा सा वाइट सा नजर आ रहा है तो क्या हो गया है, white particles जो इसमें आपको नजर आ रहे हैं, वो किसकी वज़ा से है, carbon dioxide ने lime water के साथ reaction कर लिया है और lime water जो हो हलका सा क्या हो गया है, milky हो गया है lime water जो मैंने बीकर में वजूद है, जो कि थोड़ा सा milky हो गया है, इसको मैं किसमें डाल रही हूँ, इस test tube में ठीक है, यह देखें, यह जो है, क्या हो गया है, मैंने इसे, बीकर से test tube में डाला, तो यह आपको थोड़ा सा जो है, वो, change नजर आ रहा है थोड़ा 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 सा फरक है दोना में ठीक है अब जो है, हम क्या करेंगे मैंने इसको इसको डाला है, कि मैं इसे shake कर सको हूँ, शेक करोगी तो ज्यादा से ज्यादा carbon dioxide जो है, जो वाल्स में इधर-अधर मौजूद है, एर में मौजूद है, इसके reflect carbon dioxide lime water भी तुछका था दूर को सपत्छा दूद का कलर में तो यह हमारा हम ने पूफ कीया के क्या मोझूद है नेक्स्ट था आपने देखा क्या था एत बीदे है अब हम एक और gas देखते हैं, other gases में हमने कहा 1% other gases है, उसमें कौन-कौन सी gas आई हम इने बताया, आरगन हैं, और इसके अंदर carbon dioxide है और water vapors है, carbon dioxide हमने देख लिए, आरगन को देखते हैं, आरगन का क्या use है, कहा हम इसको use करते है, it is used to fill light bulb, light bulb जो हम गरों में यूज करते हैं, ठीक है, it is also used to produce laser, laser को भी प्रोलेजर का नाम सुना होगा, आप से laser से जो होगा हाई बीम आफ लाइट निकलती है, उस laser में हम किसको यूज करते हैं, आरगन को यूज करते हैं, ठीक है, अधर गैसिस में हमने और कौन सी गैस देखी, अभी हमने कारवन डाउकसाइड, आरकर, और क्या मैंने बताया, वाटर वैपर्स भी जो हैं, वो कहां मौझूद होते हैं, एयर में मौझूद होते हैं, और आप में अबसर्व किया होगा, जब हमारे पास ठंडा यख्ट पानी और ग्लाज में या बॉटल में, अगर हम उसे पाहा निकालने रखते हैं, इसकी ग्लाज या बॉटल की सिरफेस पे आपको क्या नजर आते हैं? तो आपको वाल्स पे ग्लास के या बॉटल के क्या नजर आते हैं? वाटर वैपस जो एर से कहां आ जाते हैं, किसी ठंडी जो सर्फेज है उसके आपको वाल्स पे नजर आते हैं, ठीक है? अब आप आप एर उसकी आपको पॉजिशन अर इसकी अंदर जो गैसे मौजूद है उसकी दिसकस किया आज का जो लेक्चर हैं आपको अच्छी तहां समझ में आ गया होगा और जो चैप्टर फाइव बॉटर एंग एर हैं यह आप लोग अच्छी तहां से समझ गए हैं अच म Εंदि किया है tutaj page No 74 exercise का Noka1 क्या है No 1 question, Fill in the Blanks No 1 water covers 장 part of our earth वाट नहीं कितना कवर किया है ок 3 upon 4 No 2 without Water there would be no dash on Earth वे बगाइर वाट की क्या होगा अर्थ में क्या मौजूद नहीं होगी, क्या नहीं होगी, लाइफ, ठीके, क्योंकि कोई living thing नहीं होगा, तो लाइफ नहीं होगी, अकिनल, living things में ही तो लाइफ मौजूद है, नमबर थर्ड, dash is the gaseous state of water, water की जो gaseous state है, उसे हम क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, water vapor, नमबर फूर, dash of water vapor into water is called condensation, cycle पड़े था ना, steps of water cycle, उसमें हमने देखा था, जब water vapor को हम water में convert करते हैं, तो क्या करते हैं, कैसे करते हैं water vapor को water में, convert कैसे करते हैं, cooling के जरीए, ठीक है, और इस process को कहते हैं, condensation, number five, air is a dash of gases, क्या है, mixture, number six, air contain dash percent of oxygen, composition हमने देखी air की, अब air में कितना percent oxygen मौझूद है, 21%, अब इसका number two, क्या है, select the correct answer from the following, choices and encircling, आपके पास choices मौझूद है, जो भी right answer है, correct answer है, उसे circle करें, और जो blank है, उसमें आपको right भी करना है, number one, dash is the most abundant gas, इंदा है, abundant का मतलब होता है, बहुत ज्यादा, कौन सी gas है, जो सबसे ज्यादा air में मौझूद है, ज्यादा तादाद में मौझूद है, तो कौन सी है, oxygen, nitrogen या argon, तो कौन सी है, nitrogen, ठीक, circle करें या nitrogen लिख दे, number two, a liquid can change into solid, by dash, liquid को हम solid में change करते हैं, कैसे करते हैं, heating के जरीए, boiling के जरीए, या freezing के जरीए, तो क्या आएगा, freezing, third, dash state of water is called ice, water की जो कौन सी state है, जिसे हम ice कहते हैं, gas, solid, या liquid, क्याएगा, solid, number four, water is called a liquid, because it dash, water को हम liquid कहते हैं, क्यूं कहते हैं, क्यूंके, it melts, flows, freezes, तो liquid क्यूं कहा जाता हैं, हमने देखा था, liquid होते क्या हैं, जिनके अंदर flow का process होता है, तो क्या आएगा, flow, number five, on heating and cooling, dash changes its state, heat करने से, और cool करने से, कौन सी ऐसी चीज है, जो अपना state, जो अपनी state change करती है, air, water, या steam, तो कौन सी, water, ठीके, हमने वाटर को देखा, heat करते है तो state क्या आ जाती है, gas, और अगर हम उसे क्या करते हैं, freeze करते हैं, तो कौन सी state में convert हो जाता है, solid में, ठीक है, number six, only one percent of air contain dash, one percent जो है, वो air में कौन सी gas मौझूद है, oxygen, nitrogen, या argon, तो क्या आएगा, argon, और इसके लाब भी other gases हैं, लेकिन हमारे पास option में argon है, तो हम क्या ल आपको homework क्या करना है, note down कर लें अपना homework, homework है आपके पास, do exercise four, book work, exercise four है, जो book work है, and exercise five का part one, ठीक है, बाकी parts हमने कर लिये हैं, सिर्व इसका one रहे गया है, जो copy में करें गया, और इसको यार भी कर लीजिएगा, ठीक, चले देख लेते हैं, page number 75 पे exercise four है, थ्री कर लिया था आप लोगों ने, मैंने दिया था आपको homework में, four क्या करना है, identify the gas by its uses, अभी हमने gases जो है, जो air में मौझूद है, उनकी uses देखे थे, अब यहां uses मौझूद है, आपको gas का नाम लिखना है, आप जो है सिर्व यूस पढ़ें, और उस gas का नाम लिखे, ठीक है, चले जी, क्या है, और उसकी composition क्या है, यह बतानी है, आपको air के heading डाल के air के बारे में लिखेंगे, और composition of air के heading डाल के air की composition लिखेंगे, copy में करना है आपको यह काम, ठीक है, हमारा यह chapter 5 जो है वह खता हुआ, उमीद है कि आज की वीडियो और आपको इसका homework जो है, अची तरह समझ मे आगया होगा, chapter 1 से लेकर, chapter 5 जो है वह हमने अब तक कर लिये हैं, उमीद है आपने इसका return work भी कर लिया होगा, और learning भी कर लिया होगी, ठीक है, इंशाल्ला आपके school बुलने वाले हैं, अपना return work भी complete कर लें, और अपनी learning भी जो है, प्रॉपर कर लिये आईएगा, ठीक है आला हमाफेश